वक्त का सफर अनोखा होता है। एक बार तो अपने पर ही विश्वास उठ जाता है। फिक्र तब भी नहीं रखना, क्योंकि सूर्य और चंद्रमा इन्होंने भी ग्रहण अपना अपना झेला है। नमस्कार, मैं हूं mohit kamal shrimali, आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और 2023 के दूसरे सूर्य ग्रहण से संबंधित विशेष जानकारी के इस एपिसोड में। साल का दूसरा सूर्य ग्रहण यानी कि सोलर एक्लिप्स 14 अक्टूबर 2023 को लगने वाला है और यह सूर्य ग्रहण कन्या राशि में और चित्रा नक्षत्र में घटित होगा। ग्रहण की अवधि, टाइम पीरियड अगर आप देखें तो 3 घंटे और 40 मिनट की होगी। ज्योतिष शास्त्र में सूर्य ग्रहण को सबसे प्रभावशाली घटनाओं में से एक माना जाता है, जो ना केवल लोगों को विस्मित करता है बल्कि ये लोगों पर अच्छा प्रभाव भी डालता है। पूरे दुनिया के लोग इस घटना को अपने खगोलीय, वैज्ञानिक और ज्योतिषीय महत्व के लिए देखते हैं, लेकिन इसे देखने के लिए सुरक्षा उपकरणों का उपयोग किया जाता है। सूर्य ग्रहण को हिंदू धर्म में विशेष रूप से मान्यता दी गई है और इस समय खंड में पृथ्वी पर ऐसा समय भी होता है जब प्रकृति एक अलग रूप में दिखाई देने लगती है। जहां एक तरफ कुछ लोगों का मानना है कि सूर्य ग्रहण व्यक्ति के जीवन में कई बड़े पैमाने पर बदलाव करता है, वहीं दूसरी ओर बहुत से लोग ये भी मानते हैं कि ये घटनाएं आशीर्वाद पूर्ण होती हैं और लोगों पर आशावादी प्रभाव छोड़ती हैं। इतना ही नहीं, इसका असर लोगों के स्वास्थ्य पर, कामकाजी जीवन पर, निजी जीवन पर और आर्थिक स्थिति पर, सभी पर पड़ता है और यह प्रभाव बहुत ज्यादा तीव्र होता है। ये जो ग्रह गोचर कुछ लोगों के लिए शुभ और कुछ के लिए अशुभ है, उनके लिए हर राशि के लिए क्या प्रभाव पड़ने वाला है आपको बताने का प्रयास कर रहा हूं। और एक बात का ध्यान रखें, ये जो पूरा विश्लेषण है ये आपके मून साइन पर, ज़ोडिएक पर, आपकी नाम राशि पर आधारित रहेगा। सबसे पहले बात करेंगे मेष राशि की। तो ये सूर्य ग्रहण आपकी राशि से रोग भाव में लग रहा है। अब मेष राशि के लिए ये सूर्य ग्रहण काफी अच्छा रहेगा। प्रोफेशनल और पर्सनल दोनों ही रूप में आपके निर्णय जो है वो सही साबित होंगे। कठिन से कठिन परिस्थिति से बाहर निकलने में आप इस समय में समर्थ रहेंगे। फाइनेंशियल मोर्चों पर अगर हम बात करते हैं तो आप इस समय में समृद्ध रहेंगे। किसी भी कर्ज से परेशान हो तो उसमें भी राहत मिल जाएगी। तो परिवार के लिए सही निर्णय इस समय में आप लेते नजर आ सकते हैं।
उपाय के तौर पे भाई बहनों के साथ किसी भी विवाद में पड़ने से आपको बचना है और इसके अलावा ड्राइविंग में या फिर एडवेंचर स्पोर्ट्स अगर आप खेलते हैं, हाइकिंग पे जाते हैं, ट्रैकिंग पे जाते हैं, तो इसमें कोई भी रिस्क मत लीजिएगा। अब ये सूर्य ग्रहण आपकी राशि से फिफ्थ हाउस में यानी कि पांचवें भाव में लग रहा है। वृषभ राशि के लिए सूर्य ग्रहण बहुत अच्छा साबित हो सकता है। ऐसे समय में आप व्यवस्थित रहेंगे और किसी गंभीर समस्या से आप बचेंगे भी। कैरियर में आप ओवर कॉन्फिडेंट होकर के अपनी इमेज को नुकसान पहुंचा सकते हैं और कुछ ऐसा ही आपके करीबी लोगों के साथ में भी रिश्ते बिगड़ते हुए नजर आएंगे। पर प्रोफेशनल लाइफ यहां पर आपको बहुत ही जल्दी बहुत बड़ी उपलब्धि हासिल हो सकती है। स्वास्थ्य इस समय में आपका साथ निभाने वाला है। उपाय के तौर पे छोटा सा काम है या ये कहूं सावधानी बरतने की जो बात है, वो कर्ज या फिर उधार लेने से आपको इस समय में बचना है। फिर बात आती है मिथुन राशि की, तो ये सूर्य ग्रहण आपकी राशि से सुख भाव में लग रहा है। मिथुन राशि के लिए सूर्य ग्रहण काफी उथल पुथल लेकर के आने वाला है। जिंदगी में कई चीजें अस्थिर होंगी तो आपको मजबूरी में समझौते करने पड़ेंगे और ना चाहते हुए भी बदलाव करने पड़ेंगे अपने चलते हुए काम में। ये निजी और कामकाजी जीवन के लिए अगर इस लिहाज से हम देखते हैं, इस पर्सपेक्टिव से अगर हम देखते हैं, तो बेहतर तरीके से समझने में आपको इस समय में मदद मिलेगी। उपाय के तौर पे या ये कहूं सावधानी बरतने की जब बात हो, निजी मामलों को किसी से साझा करने के बाद में फिर आप आगे बढ़िएगा। फिर बात आती है कर्क राशि की, तो ये सूर्य ग्रहण आपकी राशि से पराक्रम भाव में लग रहा है। कर्क राशि के लिए ये सूर्य ग्रहण बुद्धिमानी से काम के लिए प्रेरित करेगा। आप धैर्यवान और शांति भी बनेंगे और आर्थिक रूप से आप समृद्ध होंगे। इसी के साथ में आपको ऐसे अपॉर्चुनिटीज, ऐसे अवसर भी प्राप्त होंगे जहां पर पैसे कमाने के मौके अनेक होंगे। कैरियर के मामले में अच्छे अवसर प्राप्त होंगे, लेकिन आपके रिश्ते के लिए यह समय जो है वो थोड़ा डामाडोल वाला बन सकता है या ये कहूं सावधानी बरतने वाला बन सकता है। आपसी तनाव से इस समय में बचना है और व्यवहार जो है उसको बड़ा ही सौम्य रखना है। सावधानी बरतने की बात हो तो प्रोफेशनल लाइफ में अपने सीनियर्स और पार्टनर्स के साथ में आपको अच्छा तालमेल बिठा करके बैठना पड़ेगा। फिर बात होती है सिंह राशि की, तो आपकी राशि से धन संपत्ति भाव में यह ग्रहण लग रहा है। सूर्य राशि के लिए यह सूर्य ग्रहण निजी जीवन में कई तरह के परिवर्तन देगा। अपने रिश्ते को मजबूत बनाने के लिए चर्चा करें, समस्याओं को पहचानें और कहीं ना कहीं पे एक रेजोल्यूशन लाएं। व्यावसायिक रूप से यह ग्रहण आपको सफल बनाएगा। हालांकि इस अवधि के दौरान में एक चीज का ध्यान रखना है कि कार्य क्षेत्र पर कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। यह सूर्य ग्रहण जो है आत्ममंथन के लिए प्रेरित करेगा, सेल्फ रिफ्लेक्शन, खुद के लिए। एक बार जो करते हो उससे पहले सोचो, उसके लिए इस समय में मोटिवेटेड रहेंगे। सावधानी बरतने की जब बात होती है यहां पर, तो पिताजी और गुरुजी की सलाह का इस समय में पालन कीजिएगा। जो वो कहते हैं, ये मान लीजिए कि जो उन्होंने कहा है वो पत्थर की लकीर है। पैसों के मामले के लिए बहुत सोच समझ करके निर्णय लेने की यहां पर बात आएगी, पर वहां पर भी गुरुजी का और पिताजी का कहना यही सबसे बड़ी आपके लिए बात होगी कि जो उन्होंने कह दिया है उसको अगर पत्थर की लकीर मान लिया तो कोई भी परेशानी आपके सामने इस समय नहीं आएगी। फिर बात आती है कन्या राशि की। तो ये सूर्य ग्रहण आपकी राशि भाव में ही लग रहा है। अब ये सूर्य ग्रहण आपके निर्णय लेने की क्षमता को बढ़ा देगा, इससे भ्रमित भी हो सकते हो। और इस समय अवधि के लिए ये जो समय है, आपको ऐसा महसूस हो सकता है कि आप एक कदम आगे बढ़ रहे हैं तो दो कदम पीछे भी जा रहे हैं। संभवतः इसी वजह से आपको अपने निजी जीवन में कई तरह की समस्याओं का सामना भी करना पड़ेगा। सावधानी बरतने की बात जब आती है तो पारिवारिक मामलों को सुलझाने का इस समय में प्रयास आपको पूरी तरीके से करना होगा। फिर बात आती है तुला राशि की। तो ये सूर्य ग्रहण आपकी राशि भाव से ट्वेल्थ हाउस यानी कि बारहवें भाव में लग रहा है और सूर्य ग्रहण आपके जीवन में कई तरह के बदलाव लेकर के आने वाला है। स्वभाव में भी कई तरह के बदलाव देखने को मिलेंगे, तो इसलिए आपको धैर्यवान होकर के शांत रहने का प्रयास करना है। परेशान करने वाली परिस्थितियां जो है, टेंशन में डालने वाली परिस्थितियां हैं, स्ट्रेस देने वाली जो चीजें हैं, इनसे दूर रहने की कोशिश कीजिएगा। खास तौर पे पार्टनर्स के साथ में इस समय में वफादारी रखने की बात रहेगी। पैसों के मामले में दूसरे लोगों के विचारों का भी आपको सम्मान करना होगा। चलिए अब बात करते हैं वृश्चिक राशि की। तो ये सूर्य ग्रहण लाभ भाव में घटित हो रहा है आपके राशि भाव से। अब ये वृश्चिक राशि के लिए सूर्य ग्रहण ज्यादा सकारात्मक प्रभाव लेकर के आने वाला है। आर्थिक रूप से अगर आप देखें तो समृद्धिशाली रहेंगे और इसके बावजूद इस सूर्य ग्रहण के कारण निजी जीवन में कई समस्याओं का सामना भी करना पड़ेगा। आपको अपने पार्टनर के सामने डिंगे हाँकने से खास तौर पे बचना है। समय समय पर अपने स्वास्थ्य की जांच करवाते चलिए, या तो फिर जैसे ही अनईजीनेस फील होती है, महसूस होती है कि हेल्थ में कोई परेशानी है, आज बेचैनी ज्यादा हो रही है, थकान ज्यादा है, तब ऐसे समय में डॉक्टर का परामर्श जरूर लीजिएगा।
सावधानी बरतने की जब बात हो तो खान पान जो है और कठोर शब्द, इन दोनों के अंदर आपको बहुत कंट्रोल करने की जरूरत रहेगी। अब बात करते हैं धनु राशि की। तो ये सूर्य ग्रहण आपकी राशि से टेंथ हाउस में लग रहा है। धनु राशि के लिए ये सूर्य ग्रहण कुछ नए पहल करने का समय लाएगा और इस दौरान आपको अपना पूरा ध्यान जो है वो ऐसे काम में रखना चाहिए है जिसमें आप कुछ नया सीख सके, स्किल डेवलपमेंट हो सके, लर्निंग जो है वो आपकी बढ़ सके। ऐसा करने से स्वतंत्रता यानी कि फ्रीडम का अनुभव भी होगा, एहसास भी होगा, लेकिन इसके साथ ही आपको अपने स्वास्थ्य का भी खास तौर पर ख्याल रखना है। बच्चों के साथ में अपने व्यवहार पर इस समय में थोड़ा कंट्रोल ज्यादा रखिएगा। तो वहीं लव लाइफ में अपने पार्टनर को पूरा सम्मान दीजिएगा। अब बात आती है दसवीं राशि यानी कि मकर राशि की। ये सूर्य ग्रहण आपकी राशि से भाग्य भाव में लग रहा है। अब मकर राशि के लिए सूर्य ग्रहण समझौते करने वाला बन सकता है। आसपास के लोगों को काफी महत्व देना पड़ेगा, गलत धारणाएं आपको दूर करनी स्वयं के लिए पड़ेंगी। प्रेमी जोड़ों के बीच में गलत फहमियां इस समय में उत्पन्न हो जाएंगी, तो कई लोगों के मिजाज में बार-बार बदलाव देखने को मिलेगा। ये जो ग्रहण है, सूर्य ग्रहण है, इसका आपके स्वास्थ्य पर बुरा असर भी पड़ेगा। बड़े धन और संपत्ति की डील्स अगर आप कोई करने वाले हो, प्रॉपर्टी को लेकर के डील कर रहे हो, गाड़ी को लेकर डील कर रहे हो, कोई कर्ज ले रहे हो, लोन ले रहे हो, तो यहां पर बहुत ज्यादा सावधानी रखिएगा। इसके साथ ही पर्सनल यानी कि व्यक्तिगत और व्यवसायिक विवादों से खास तौर पे आपको बचना चाहिए। अब बात आती है कुंभ राशि की। तो आपकी राशि से एट्थ हाउस में सूर्य ग्रहण चल रहा है, यानी कि सूर्य ग्रहण लगेगा। अब कुंभ राशि के लिए सूर्य ग्रहण अनुकूल नहीं है। कैरियर लाइफ जीवन में समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है और इसका असर आर्थिक स्थिति पर भी आपके देखने को मिलने वाला है और परिवार और रिश्तों पर इसका इफेक्ट जो है, नेगेटिव इफेक्ट जो है, वो जरूर देखने को मिलेगा। कई बार घर में छोटी-छोटी बातें जिसको आप कभी ध्यान भी नहीं देते थे, नजरअंदाज कर देते थे, या जिसे हम कहते हैं कि तूल नहीं देते थे बातों को, उन बातों पर आपसी मतभेद होने से कलह की स्थिति पैदा हो सकती है। जो भी बोलो सोच समझ करके बोलो। इसके साथ ही छोटी-छोटी बातों को अनदेखा करना इस समय में सबसे ज्यादा बेहतर सिद्ध हो सकता है। यहां पर बिना काम के मेहनत करने से आपको बचना चाहिए। सिर्फ एग्जॉस्ट होना, रिसोर्सेज खत्म करना, इससे कोई मतलब नहीं निकलेगा। यह धारणा सोचना या यह धारणा बना लेना कि नहीं मैं और ज्यादा मेहनत करूंगा, मैं और ज्यादा पैसे डालूंगा तो शायद ये पैसे बना पाएगा बिजनेस, ऐसे में डूबती नाव जो है उसको अक्सर बचाने के चक्कर में और ज्यादा नुकसान हो जाता है। इस बात को समझना है।
और भाई बहन, पड़ोसी, रिश्तेदार, इनके साथ में जो है इनका आपको साथ देना है, हाथ में हाथ डाल के आगे बढ़ना है। अब बात आती है मीन राशि की, तो ये सूर्य ग्रहण आपकी राशि से सेवेंथ हाउस में लग रहा है। अब मीन राशि के लिए सूर्य ग्रहण कई शुभ समाचार लेकर के आ रहा है। आपके जीवन में पॉजिटिविटी या सकारात्मकता में बढ़ोतरी हो सकती है। खुद को प्रेरित महसूस ज्यादा करेंगे और आर्थिक रूप से समृद्ध होने तथा विकसित होने के लिए कई नए रास्ते आप तलाश करते नजर आएंगे। अपने सीनियर्स की नजर में अपनी एक प्रभावशाली यानी कि इंप्रेसिव इमेज जो है वो बनाने में भी आपको सक्सेस मिल सकती है। पर स्वास्थ्य के मामले में थोड़ी सावधानी ज्यादा बरतनी है। अगर ओबेसिटी है, डायबिटिक है या फिर बॉर्डर लाइन डायबिटिक है तो इस समय में संभल जाइएगा। यहां पर वाणी और झूठे वादों पर खास तौर पर आपको बचना चाहिए है। बड़े निवेश करने वाले हो, सौदे करने वाले हो तो इस समय को थोड़े समय के लिए या फिर ये कहूं ये जो डिसीजन है इसको थोड़े समय के लिए डीले कर देना ज्यादा बेहतर रहेगा। अब बारह ही राशियों का राशिफल हो गया, पर बात आती है उपाय की। ये जो ग्रहण का प्रभाव है, इस प्रभाव के बारे में और क्या जानकारी हो सकती है? तो यहां पर सूर्य ग्रहण के समय बुध के सूर्य और चंद्रमा से और गुरु और राहु के युति होने के चलते सोने के जो दाम है, गोल्ड प्राइस जो है, उसमें मंदी और अमेरिकन स्टॉक मार्केट में बड़ी उथल-पुथल आपको देखने को मिलेगी। यहां पर 2023 का ये दूसरा सूर्य ग्रहण है, 14 अक्टूबर 2023 को पड़ने वाला है। हालांकि भारत में यह दिखने वाला नहीं है और इस वजह से इसका सूतक काल भी हमारे भारत में मान्य नहीं होगा। ग्रहण का सूतक भले ही भारत में मान्य ना हो, लेकिन ग्रहण का प्रभाव समूची सृष्टि पर एक साथ पड़ता है और ज्योतिषीय दृष्टि से इस ग्रहण से ऐसी आशंका दिखती है कि सूर्य ग्रहण के बाद अमेरिका में राजनीतिक और आर्थिक उथल-पुथल, इसमें अचानक बढ़ोतरी या तो फिर वृद्धि देखने को मिलने वाली है। फिर बात आती है भारत में अगर नहीं दिखने वाला है यह खग्रास सूर्य ग्रहण अश्विन अमावस्या शनिवार को भारतीय स्टैंडर्ड टाइम से रात के नौ बज के चालीस मिनट से शुरू होगा और मध्य रात्रि एक बजकर के उन्नीस मिनट तक, यानी कि पंद्रह तारीख जब लग जाएगी तो वहां से एक घंटे और उन्नीस मिनट तक रहेगा। यह सूर्य ग्रहण उत्तरी दक्षिणी अमेरिका तथा पश्चिमी ग्रीनलैंड में दिखाई देगा। यह ग्रहण चित्रा नक्षत्र में घटित होने वाला है। अब चित्रा नक्षत्र का स्वामी है मंगल, अतः गेहूं, लाल मसूर, लाल वस्त्र, गुड़, तांबे का बर्तन, रक्त चंदन, केसर, मूंगा, भूमि और ऐसी जो वस्तुएं हैं इनमें से जो भी आपका सामर्थ्य हो, जो आपकी पॉकेट अलाउ करे, इसका मतलब यह है, तो उसका आप दान कर सकते हैं।
और ये सूर्य ग्रहण कन्या राशि में घटित हो रहा है, तो इसके कारण सोना, घी, घड़ा, गुड़, तिल का दान ये भी आप कर सकते हैं। कांसे पात्र में घी भर करके दान करने से रोगों से भी आपको मुक्ति मिलती है। ये सूर्य ग्रहण है और ग्रहण काल समाप्त होने के बाद में किसी जरूरतमंद को गेहूं, गुड़, तांबा इसका दान तो अवश्य करना ही है। अब ग्रहण के दुष्प्रभाव से बचने के लिए क्या उपाय करेंगे? तो ग्रहण की समाप्ति के तुरंत बाद में स्नान करनी है, भले ही रात क्यों ना हो चुकी हो, समय कोई भी हो, पर जब सूर्य ग्रहण समाप्त होता है उसके पश्चात एक बार नहाना, स्नान करना जरूरी है। ग्रहण काल में संकल्प लेकर के ग्रहण के तुरंत बाद ब्राह्मण को दान देना है। यदि आपकी राशि या फिर नक्षत्र में ग्रहण लग रहा है तो ग्रहण काल में अपने राशि स्वामी या नक्षत्र स्वामी के मंत्र का जाप अवश्य करें। सूर्य ग्रहण के दौरान सूर्य और राहु और वहीं चंद्र ग्रहण के दौरान चंद्रमा और राहु, इनका मंत्र जाप करना बहुत ज्यादा लाभकारी सिद्ध होता है। अपनी राशि के अनुसार दान करना और भी ज्यादा बेहतर सिद्ध होता है। ग्रहण काल में अपनी राशि के स्वामी ग्रह के मंत्र का जाप यह भी आप कर सकते हैं। कांसे की कटोरी में थोड़ा सा घी भर के तांबे का सिक्का डाल करके अपना मुंह उसमें देख करके दान करना यह भी लाभदायक सिद्ध होता है। ग्रहण के उपरांत औषधि स्नान भी आप कर सकते हैं। इससे ग्रहण के अशुभ फलों में कमी देखने को मिलती है। जो उनका इफेक्ट है, इल इफेक्ट जिसे कहा जाता है, वो आप पर कम पड़ेगा। तो यही सभी जानकारी थी सूर्य ग्रहण को लेकर के जो 14 अक्टूबर 2023 को घटित होने वाला है। चाहे आप भारत में रहते हैं या भारत के बाहर, ज्योतिष हम सभी की जिंदगी को आसान बनाती है, एक मार्ग दिखाती है और इसी मार्ग को दिखाने की कोशिश मैं हर रोज इस चैनल पर आपके सामने करता हूं। कितना उसमें सफल हुआ हूं वो आप ही मुझे बता सकते हैं। हमेशा की तरह प्रार्थना यही रहेगी कि आपका और हमारा परिवार सदैव सुखी रहे, संपन्न रहे और सुरक्षित रहे। घर में बड़े बुजुर्गों का साथ और आशीर्वाद हमेशा हमारे साथ में बना रहे। जय श्री राम एवं जय हिंद।